हे गाइस नमस्कार, Cricket with Sachin Bora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों आज बताऊंगा बाउंसर बॉल पे छक्का कैसे मारना है। सीरीज़ आगे बढ़ रही है, सीरीज़ का अगला वीडियो है जो कि बाउंसर बॉल। अभी तक मैंने शॉर्ट बॉल पे बताया था, जिसमें शॉर्ट बॉल में पुल शॉट मार रहे थे हम लोग। अभी इसमें बाउंसर बॉल है। bouncer ball शॉर्ट बॉल से भी थोड़ा पीछे होता है, बाउंसर वाला एरिया होता है, स्क्रीन में आप देख सकते हैं। जो बाउंसर बॉल होता है वो बॉल आपका, ये जो पुल शॉट वाली बॉल है शॉर्ट बॉल, वो आपकी चेस्ट लेवल तक यानी आंखों से नीचे तक आती है वो बॉल, उसको आप आराम से पुल मार सकते हो। अब बाउंसर बॉल इससे ऊपर लगभग आंखों से ऊपर, कभी कभी सिर के यहाँ भी चली जाती है। और बहुत बार ऐसा होता है अंपायर यहाँ की बॉल को वाइड नहीं देता है, बाउंसर नहीं देता, कई बार नॉर्मली अंपायर खड़े रहते हैं तो उसमें घाटा हो जाता है। और tennis ball में ऐसा होता है कि आपने बाउंसर बॉल भी छोड़नी नहीं पड़ती, अदरवाइज़ आपको ओवर में दो भी बाउंसर मारेगा तो आपको नुकसान ही होगा। तो बाउंसर बॉल में क्या है, आप आगे छक्का नहीं मार सकते, बहुत कम चांसेस रहते हैं आगे। अगर आपने कोशिश भी की, क्योंकि इतनी ऊंची बॉल होती है, आपने कैच उठना ही उठना है आपका, तो उसमें एक ही शॉट लगती है जिसको हुक शॉट बोलते हैं। और वो बैकवर्ड स्क्वायर लेग होता है ना, इस साइड को बैकवर्ड स्क्वायर लेग की तरफ या स्क्वायर लेग की तरफ भी जा सकता है अगर कनेक्शन अच्छा है, नहीं तो मोस्टली आपका ये इस साइड को सक्सेसफुल है। यही बॉल आपका थोड़ा सा इस साइड में आ गया, फिर आपने ट्राई कर दिया तो आपका साइड एज लग के कैच उठना ही उठना है। तो इसलिए इम्पोर्टेंट ये है कि जब आप खेलते हैं बॉल आपकी आती है, ये प्रैक्टिस से ही संभव है। प्रैक्टिस में 50 बॉल 100 बॉल प्रैक्टिस करेंगे यहाँ पे डालने की, और उसको जैसे देखो यहाँ पे रेडी हो, बॉल आया हल्का सा बैकफुट गया, यहाँ आया, यहाँ से ऐसे मारना पड़ता है इसको, यानी बॉल को इस नीचे ऐसे लाते हुए बैट को ऐसे ले जाते हुए तब जाके ये बैकवर्ड स्क्वायर लेग की तरफ जाता है और बहुत अच्छा छक्का लगता है। जितनी स्पीड से आपकी बॉल आ रही है ना, हल्का सा भी आपका लग गया तो एकदम छक्का जाएगा। इस साइड को थोड़ा सा आपने पावर जनरेट करना पड़ता है, यहाँ के लिए ज़्यादा पावर जनरेट करने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ आपको बॉल पर फोकस करने की ज़रूरत होती है। और बैट कैसे भी आपका टच हो जाए तो, क्योंकि वहाँ से स्पीड ऑलरेडी आ रही है, आपने सिर्फ हल्का सा पुश भी लग जाए आराम से छक्का जाता है। तो सिर्फ ध्यान रखने वाली बात है कि आंखों से ऊपर की बॉल है, वो आपकी आंखों से ऊपर की बॉल है, और ये आपको तभी संभव है जब आप खूब सारी उसमें प्रैक्टिस करेंगे। बॉल कंटिन्यू आपकी आंखों से ऊपर आ रही और आप ऐसे खड़े हुए हैं, बॉल आ रही ऐसे चुक के फिर ऐसे करके जब मार रहे तब जाके वो शॉट सक्सेसफुल है और अच्छी जाएगी आपकी छक्का। तो इसकी प्रैक्टिस करने के लिए जैसे मैं हमेशा ऑलवेज बताता हूँ, आप बाकी समझने की, अगर जो रेगुलरली वीडियो देख रहा है, जो नहीं देख रहा है वो नया होता है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है। रेगुलरली वीडियो आ रहा है तो आप सीधे सबसे पहले तो सीधे अपने जो आपका बॉलर है सीधे आपको फुल टॉस डालेगा, सीधे यहाँ फुल टॉस डालेगा। आपने कनेक्शन बनाना, आँखों से बॉल को लास्ट तक देखने की हैबिट बनानी है और ऐसे मुड़ के इस साइड को मारने की हैबिट बनानी है फुल टॉस बॉल में।
फिर सेम जो बाउंसर वाला एरिया है आपका, बाउंसर एरिया में थ्रो बॉल से दे के इस साइड में बॉल आनी चाहिए, इस साइड में बॉल आएगी, उसके बाद आपने कंटिन्यू उसको मारते जाना है। 50 बार 100 बार भी आप मार लेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा और अच्छे से छक्का लगने लग जाएगा। बाकी बैट स्विंग जैसे मैंने बताया ऐसे खड़े हैं, यहाँ से देखो इतना ही जाएगा, बहुत पीछे इसमें भी नहीं करना है आपने, और नॉर्मली बॉल को देखे रहना है और बैट का जो पोजीशन है सीधे ऐसे लगना चाहिए। इसमें भी सेम कलाई, आपको अगर हल्की सी कलाई मुड़ गई तो आपका कैच उठ सकता है। तो ध्यान रहे, जैसे यहाँ से आपने बैट पकड़ा हुआ है, ये हाथ का कलाई जैसा है वैसा ही जाना चाहिए। थोड़ा सा ऐसा ऐसा हो गया तो कनेक्शन आपका जो बैट बॉल का कनेक्शन है वो सही नहीं होगा, अप या डाउन होगा और कैच उठेगा।
गाइस अब यहाँ पे देखो मेरा बॉडी पूरा घूम रहा है, मैं बैक फुट में आ रहा हूँ, बैक फुट मेरा दाहिना पैर जाओ बैक फुट जा रहा है और पूरा बॉडी घूम रहा है। बैट का स्विंग आप देख सकते हैं। अभी जो मेरे को बॉलिंग कर रहे हैं वो खेल के भी दिखाएंगे, वो कैसा करते हैं, उनको फ्रंट फुट से खेल लेते हैं। अगर आप फ्रंट फुट से खेलेंगे तो आपका 100% कैच उठेगा इसमें हुक शॉट में। इसलिए हमेशा बैक फुट जाना है और बॉल को नीचे लेके और ऊपर की तरफ उठाते हुए अपनी बॉडी को पूरा टर्न करना है, जैसे पुल शॉट में करते हैं उसी तरह से लगभग इसमें भी सेम है। बट आपको इस तरह से ये देखो, अब इनका देखना, ये फ्रंट फुट में खेल रहे तो इसमें कैच उठना ही उठना है, बहुत कम चांस है। थोड़ा सा अगर बॉडी भी फोल्ड नहीं कर रहे हैं, बॉडी भी अगर दाहिने साइड को थोड़ा सा टर्न होगा तो तब जाके भी आपका शॉट थोड़ा बहुत लग सकता है। लेकिन अगर बैक फुट जाएंगे और अच्छा शॉट बनेगा। इस तरह से देखो बॉडी उनका टर्न नहीं हो रहा है, इस वजह से उतना अच्छा शॉट बैठ नहीं रहा है। तो इस तरह से बॉडी आपने पूरा देखो बैक फुट गए और टर्न किया, बॉडी को घुमाना बहुत ज़रूरी है साथ में बॉल के साथ ही, तब जाके ये शॉट बैठे।